नमस्कार, Navbharat Times ऑनलाइन पर इस वक्त की बड़ी खबर जिसने महाराष्ट्र और देश की सियासत में भूचाल ला दिया है। प्रदेश के कैबिनेट मंत्री, महाराष्ट्र की सियासत में बड़ा नाम नवाब मलिक को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है। सूत्र बता रहे हैं कि ईडी ने उनसे कई घंटों की पूछताछ की, जिसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन मामला क्या था नवाब मलिक के खिलाफ? मामला सूत्र बता रहे हैं कि अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के एक मनी लॉन्ड्रिंग केस से जुड़ा हुआ है, जिसमें एक जमीन की खरीद शामिल थी। सूत्रों का दावा है कि नवाब मलिक को इसी केस में गिरफ्तार किया गया है। पिछले दिनों पूर्व मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने नवाब मलिक पर यह गंभीर आरोप लगाया था। फडणवीस ने बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें यह गंभीर आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा था कि मलिक परिवार ने इस जमीन की कीमत को 3.5 करोड़ रुपए दिखाया ताकि स्टैंप ड्यूटी कम भरनी पड़े, और जब इसका पेमेंट करने की बात आई तो इसकी कीमत 25 रुपए प्रति स्क्वायर फुट की दर से बताई गई, लेकिन पेमेंट 15 रुपए प्रति स्क्वायर फीट के रेट से किया गया। मलिक पर आरोप यह है कि उन्होंने ये जमीन अंडरवर्ल्ड के लोगों से खरीदी थी। यह आरोप फडणवीस की ओर से लगाया गया था, जिसके बाद बताया जा रहा है कि इसी केस में उनसे लंबी पूछताछ बुधवार की सुबह एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने शुरू की और अब उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ईडी ने इकबाल कास्कर को पूछताछ के लिए बुलाया था और अपनी हिरासत में लिया था, और जानकारी ये मिल रही है कि इकबाल की गवाही पर ही ईडी की टीम ने नवाब मलिक से पूछताछ शुरू की थी। आपको याद होगा पिछले कुछ दिनों में नवाब मलिक किस तरह केंद्र सरकार और उसके जांच एजेंसियों को लेकर मुखर रहे हैं। शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान के ड्रग्स केस को लेकर नवाब मलिक ने जिस तरह एनसीबी अफसर समीर वानखेड़े और केंद्र की बीजेपी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था, वो लगातार सुर्खियों में बना रहा। जांच एजेंसियों को नवाब मलिक लगातार निशाने पर ले रहे थे, केंद्र सरकार के खिलाफ मुखर थे, और ऐसे में अब उनकी पार्टी के लोग यही कह रहे हैं कि नवाब मलिक को इस तरीके से उनको चुप कराने की कोशिश की जा रही है क्योंकि वो बीजेपी के खिलाफ लगातार बोल रहे थे। एनसीपी चीफ sharad pawar ने कहा कि इस तरह के आरोप उनके ऊपर भी लगाए गए थे और अब नवाब मलिक का नाम भी दाऊद इब्राहिम से जोड़ा जा रहा है। sharad pawar का कहना है कि उन्हें पहले ही अंदेशा था कि नवाब मलिक को आगे चलकर इस तरह परेशान किया जाएगा। लेकिन वाकई ये बड़ी खबर इस वक्त सियासी गलियारों से, जिस तरीके से लगातार महाराष्ट्र और केंद्र सरकार में टकराव भी देखने को मिल रहा था, वो पिछले कुछ दिनों से शांत जरूर हुआ था, लेकिन ऐसा लगता है कि वो तूफान के पहले की शांति थी और अब ये एक बड़ा तूफान, बड़ा एक भूचाल लाने वाली खबर, नवाब मलिक को ईडी ने अरेस्ट कर लिया है।
आप लगातार बने रहिए NBT online के साथ।